नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Media Affairs पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं great Indian freedom fighter Jatindra Nath Mukhopadhyay के बारे में। वैसे तो जतिंद्रनाथ मुखोपाध्याय को उनके फ्रीडम स्ट्रगल के लिए जो क्रेडिट मिलना चाहिए वो क्रेडिट हमारे देश में नहीं दिया जाता, पर हाल ही में दोस्तों उन पर एक फिल्म बनने वाली है बाघा जतिन, जो हिंदी और बंगाली दोनों लैंग्वेज में रिलीज होगी। और इसीलिए आज का मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप सभी इस फ्रीडम फाइटर के बारे में जान सके और आगे जब आप ये फिल्म भी देखने जाए तो आपको स्टोरी लाइन समझने में काफी आसानी हो। तो ठीक है दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है 7 दिसंबर अठारह नदिया डिस्ट्रिक्ट के कयाग्राम नाम के एक गांव में, जहां एक ब्राह्मण परिवार में जतिंद्रनाथ का जन्म होता है। जतिन जब महज पांच साल के थे उसी समय वो अपने पिता को खो देते हैं, जिस कारण से उन्हें अपनी मां शरद शशि देवी और अपनी बड़ी बहन विनोदी बाला के साथ अपने दादा दादी के घर शिफ्ट होना पड़ता है। उनका ज्यादातर बचपन अपने दादा दादी के ही घर कयाग्राम में बीतता है, जहाँ पे उनकी माँ शरद शशि देवी बहुत ही अच्छे से अपने बच्चों की परवरिश कर रही थी। वो खुद भी एक बहुत ही अच्छी कवि थी और अपने बच्चों को भी बंकिम चंद्र चैटर्जी और योगेंद्र विद्याभूषण जैसे अलग अलग पॉलिटिकल और कल्चरल रेवोल्यूशनरीज की टीचिंग्स और थॉट्स पढ़ाती रहती थी। और इसके अलावा उस समय भारत तथा बंगाल में चल रहे सभी पॉलिटिकल और सोशल मूवमेंट्स की जानकारी भी उनकी मां ने ही जतिन को दी थी, जिस कारण से जतिन के मन में फ्रीडम की आग बचपन से ही लग चुकी थी और वो अपने देश के लिए कुछ करना चाहते थे। अब इसी तरह दोस्तों अपनी माँ की परवरिश में जतिन यहाँ पे एक वीर और साहसी युवक के रूप में बड़े होते हैं और आगे चल के ईयर 1895 में कैलकाटा सेंट्रल कॉलेज को ज्वाइन करते हैं अपनी एफए की पढ़ाई के लिए और इसी के साथ साथ वो यहाँ पे स्टेनोग्राफी सीखनी भी शुरू करते हैं। अब दोस्तों इसी दौरान जतिन की मुलाकात होती है स्वामी विवेकानंद से। ये वही समय था जब स्वामी विवेकानंद ऐसे युवकों को समस्त भारतवर्ष में ढूंढ रहे थे जो अंदर और बाहर से इतने सशक्त हो कि वो हमारी भारतीय संस्कृति को दोबारा जीवित कर सके और अंग्रेजों को मुंह तोड़ जवाब दे सके। और यहाँ पे स्वामी विवेकानंद को जतिन के रूप में इस रोल के लिए एक परफेक्ट कैंडिडेट भी मिल जाता है। वो यहाँ पे काफी समय जतिन के साथ रहते हैं, वो जतिन को अपने पास रख के उन्हें काफी सारी शिक्षाएं देते हैं। जतिन काफी टाइम तक सिस्टर निवेदिता के साथ रह के भी कई लोगों की सेवा करते हैं और आगे चल के यहाँ स्वामी विवेकानंद जतिन को अंबु गुह के जिम्नेशियम में भेज देते हैं, जहां जतिन जाके अलग अलग सेल्फ डिफेंस की टेक्निक सीखते हैं ताकि वो अंदर के साथ साथ बाहर से भी सशक्त हो सके। इसके बाद दोस्तों जतिन धीरे धीरे अपनी पढ़ाई कंप्लीट करते हैं और सन 1899 में यहाँ प्रिंगल कैनेडी नाम के एक हिस्टोरियन के सेक्रेटरी के रूप में ज्वाइन करते हैं। उन्होंने पहले से स्टेनोग्राफी सीखी हुई थी तो वो यहाँ काफी काम आती है उनकी। ये प्रिंगल कैनेडी वही इंसान है जिसके फैमिली को गलती से खुदीराम बोस ने बॉम्ब से उड़ा दिया था। तो यहाँ पे प्रिंगल कैनेडी एक हिस्टोरियन थे, वो इंडियन हिस्ट्री के बारे में काफी लिखते थे और यहीं पे इन्हीं के साथ रह के जतिन को पहली बार समझ में आता है कि किस तरह से भारत को अगर आजाद होना है तो भारत को सबसे पहले एक आईएनए यानी इंडियन नेशनल आर्मी की जरूरत है। और इंडियन नेशनल आर्मी से तो आपके दिमाग में सबसे पहला नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस का आता है। और दोस्तों एक्चुअली नेताजी सुभाष चंद्र बोस तो आईएनए के सिर्फ कमांडर इन चीफ बने थे, पर ये जो आईएनए की सोच थी, जो ये आईएनए तैयार किया गया था, उसमें बहुत सारे लोगों की यहाँ पे सोच जुड़ी हुई थी, जिसमें से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे और सबसे पहले व्यक्तियों में से एक थे यहाँ जतिन।
जतीन्द्रनाथ मुखोपाध्याय। इसके बाद दोस्तों ईयर 1900 में जतिन यहाँ पे शादी कर लेते हैं इंदुबाला बैनर्जी से और महज दो साल में ही उन्हें एक बेटा भी होता है, पर अनफॉर्चुनेटली उनका जो ये बेटा था उसकी मौत हो जाती है सन 1906 में, जिस कारण से जतिन यहाँ काफी दुखी हो जाता है और अपने समस्त परिवार के साथ तीर्थ में चले जाते हैं। और यहाँ जब जतिन तीर्थ से लौटते हैं तो उनकी जिंदगी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा मोड़ आता है। ये वही मोड़ था जहाँ पे जतिन का नाम पड़ने वाला था बाघा जतीन। तो हुआ कुछ यूं था कि जतिन जब तीर्थ करके यहाँ पे अपने गाँव कयाग्राम वापस लौटते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहाँ पे जंगल में एक टाइगर यानी बाघ, एक रॉयल बंगाल टाइगर लोगों को बहुत परेशान कर रहा है, यहाँ पे जानवरों को खा रहा है, लोगों को भी यहाँ पे नुकसान पहुंचा रहा है। तो जतिन क्या करता है कि अपने कुछ साथियों के साथ निकल पड़ता है इस बाघ को मारने के लिए। अब यहाँ जब काफी देर तक बाघ को ढूंढा जाता है तो यहाँ पे लोग भी अलग अलग गुटों में बट जाते हैं। तो यहाँ पे जतिन और उनके एक भाई यहाँ पे फंस जाते हैं बाघ के सामने, मतलब बाघ अचानक से इन दोनों के सामने आ जाता है। तो उनका जो भाई था वो तो यहाँ पे बिल्कुल सन्न रह जाता है, वो तो यहाँ पे पीछे भाग पड़ता है मदद के लिए। पर जतिन क्या करते हैं कि वो भागने की जगह उनके पास एक खुकड़ी थी, वो खुकरी लेके यहाँ पे सीधा बाघ पे धावा बोल देते हैं। मतलब बाघ पे एकदम खुकरी लेके वो आक्रमण करना शुरू कर देते हैं। बाघ के साथ लगभग तीन घंटे तक उनकी लड़ाई चलती है और फाइनली वो यहाँ पे सिर्फ खुकरी से ही बाघ को मार गिराते हैं। जब तक यहाँ पे लोग पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि जतिन तो बाघ को मार चुके हैं, पर वो खुद यहाँ पे बाघ के नाखूनों से बहुत ज्यादा घायल हो चुके हैं। तो सब मिलके यहाँ पे जतिन को ट्रीटमेंट के लिए कैलकाटा ले जाते हैं, जहाँ पे डॉक्टर सुरेश प्रसाद सर्वाधिकारी उनका ट्रीटमेंट करते हैं। और डॉक्टर सुरेश उनसे इतने ज्यादा प्रभावित हुए थे जब उन्होंने जतिन की कहानी सुनी कि किस तरह से इसने खुकरी से एक रॉयल बंगाल टाइगर को मारा, तो वो यहाँ पे जतिन के बारे में न्यूज़पेपर्स में आर्टिकल छपवाते हैं, सभी लोगों को उसके बारे में पता चलता है। अंग्रेज उन्हें यहाँ पे सिल्वर शील्ड देते हैं और यहाँ पे डॉक्टर सर्वाधिकारी जतिन का एक नया नाम रखते हैं, क्योंकि उन्होंने एक बाघ को मारा था तो उनके नाम के आगे लगा दिया जाता है बाघा, तो उनका नाम हो जाता है बाघा जतीन, जिससे आगे चल के उनके नाम पे ये फिल्म भी आने वाली है। यहाँ तक तो दोस्तों हमने बात की जतीन्द्रनाथ मुखर्जी की पर्सनल लाइफ के बारे में। अब हम जानेंगे उनकी जिंदगी की सभी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज के बारे में। तो देखिए, जतीन्द्रनाथ मुखर्जी ने ईयर 1900 में पहली बार अनुशीलन समिति नाम के एक संगठन का निर्माण किया था अपने सहयोगियों के साथ, मतलब वो एक को फाउंडर थे यहाँ पे। इस अनुशीलन समिति का जो मेन टारगेट था कि ब्रिटिश ऑफिशियल्स जो थे बड़े बड़े, और इसके अलावा भारत में जो कई भारतीय ब्रिटिश सपोर्टर्स थे या ब्रिटिश गवर्नमेंट को जो सपोर्ट करते थे, उनको यहाँ पे धीरे धीरे मार दिया जाए, इन पे असैसिनेशन अटेम्प्ट किए जाए, ताकि यहाँ पे ब्रिटिश राज को अंदर से कमजोर किया जा सके। और इसके अलावा इनका एक और टारगेट था कि जो इंडियन सोल्जर्स थे ब्रिटिश रेजिमेंट्स में, यानी ब्रिटिश आर्मी में तो ज्यादातर उस टाइम पे इंडियन सोल्जर्स ही थे, तो उनका टारगेट था कि इन इंडियन सोल्जर्स को रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज के साथ जोड़ा जाए ताकि जो इंडियन आर्मी है उसे वो अंदर से खोखला कर दे, और जब इंडियन आर्मी ही नहीं होगी तो अंग्रेज किस तरह से दमन करेंगे भारतीयों तो वो यहाँ पे इन ब्रिटिश इंडियन आर्मी सोल्जर्स को अपने रेवोल्यूशनरी कॉजेस में जोड़ना शुरू कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों लगभग सन 1905 में जब Prince of Wales India visit कर रहे थे, उस समय जतीन्द्रनाथ मुखर्जी अपनी रिवोल्यूशनरी एक्ट्स का एक बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं। तो हुआ कुछ यूं था कि जब प्रिंस ऑफ वेल्स इंडिया आए हुए थे उस समय उनके स्वागत के लिए एक समारोह जैसा किया गया था और वहीं पे बहुत सारे इंडियंस भी मौजूद थे। और वहां एक हॉर्स कैरेज में, यानी जो घोड़ा गाड़ी है, उसके अंदर काफी सारी इंडियन महिलाएं बैठी हुई थी। और जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे उन्होंने क्या किया था कि वो सीधा घोड़ा गाड़ी के ऊपर जाके चढ़ गए थे ताकि उन्हें एक अच्छा सा व्यू मिल सके। और वो यहाँ पे अपने पैरों से वो जो इंडियन वुमेन थी उन उनको यहाँ पे तंग कर रहे थे मतलब उनका व्यू ब्लॉक कर रहे थे, पैर वहाँ पे हिला रहे थे तो उन्हें काफ़ी परेशानी हो रही थी। तो यहाँ पे पहले तो जाके जतिंद्र नाथ मुखर्जी ने उनसे बात की कि आप ऐसे उन्हें परेशान ना करें, उतर जाए। पर जब वो वहाँ पे बात नहीं माने तो वो तो ऑलरेडी काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग इंसान था मतलब बाघा जतीन जिन्होंने बाघ को मारा था अपने हाथ से तो वो सीधा वहाँ पे कैरेज पे चढ़ गए और अंग्रेज़ों को चपेट पे चपेट लगानी शुरू कर दी और यहाँ पे प्रिंस ऑफ़ वेल्स भी वहाँ से देख रहे थे सब कुछ। प्रिंस ऑफ़ वेल्स के सामने उन्होंने यहाँ पे अंग्रेज़ों के चपेटे मार मार के सीधा कैरेज से उतार दिया। यहाँ पे जब प्रिंस ऑफ़ वेल्स ने सारी चीज़ें देखी, उनको जब सब कुछ पता चला कि यहाँ पे अंग्रेज़ क्या कर रहे थे तो वो काफ़ी नाराज़ हुए क्योंकि जो यूरोप में ब्रिटिशर्स रहते थे, उनमें से मेजोरिटी लोगों को एक्चुअली पता नहीं होता था कि इंडिया में किस टाइप का टॉर्चर इंडियंस पे किया जाता है। आज भी अगर आप जाके ब्रिटिशर्स के सामने जो इंडियन हिस्ट्री है मतलब ब्रिटिशर्स ने जो कॉलोनियल हिस्ट्री बनाई हुई है, उसमें अगर आप देखेंगे तो ज़्यादातर अंग्रेज़ों को अभी भी लगता है कि कॉलोनाइजर्स जो दूसरी दूसरी जगह पे आके कॉलोनीज बनाते थे, वो एक्चुअली उन जगह को बचा रहे थे, उनको नए वेस्टर्न कल्चर के साथ इंट्रोड्यूस करवा रहे थे। तो यहाँ पे प्रिंस ऑफ़ वेल्स को भी सही तरीके से पता नहीं था कि एक्चुअली इंडिया में किस तरह की एट्रोसिटीज हो रही है। हाँ उन्हें कंप्लेंट्स मिले थे, पर यह पहली बार था जब उन्होंने देखा था कि अंग्रेज़ एक्चुअली क्या करते हैं यहाँ पे और उनका जवाब एक हिंदुस्तानी किस तरह देता है। इसके बाद दोस्तों जतिन ने कलकत्ता और उसके आसपास के इलाकों में रिलीफ कैंप्स काफ़ी सारे चलाने शुरू किए। मतलब काफ़ी गरीब लोग थे, कई लोग यहाँ पे महामारी से पीड़ित थे और इन रिलीफ कैंप्स के बहाने वो यहाँ पे रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में और लोगों को जोड़ते गए और यहाँ पे रेवोल्यूशनरी मीटिंग्स कर रहे थे। मतलब अंग्रेज़ों को लग रहा था कि ये रिलीफ कैंप चल रहा है इस टाइम तक जतिंद्रनाथ मुखोपाध्याय काफ़ी अच्छे खासे पोजीशन में पहुँच चुके थे। मतलब वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के भी काफ़ी अच्छे पोजीशन में थे तो कोई भी उन पर डाउट नहीं करता था कि आदमी ऐसा कर सकता है। और उन्होंने जब भी प्रोटेस्ट किया तो उन्होंने ओपनली दिखा दिया, सीधा मारपीट देते थे। तो यहाँ पे कोई उन पे उतना ज़्यादा शक भी नहीं करता और उनको वैसे भी अंग्रेज़ों ने पहले ही उनकी वीरता के लिए भी अवार्ड किया था तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि ये इंसान इस तरह से रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में मिला हुआ हो सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों इसी तरह से अनुशीलन समिति और बाघा जतीन अपना काम करते रहते हैं और लगभग सन 1907 में बाघा जतीन को यहाँ पे भेज दिया जाता है दार्जिलिंग में एक स्पेशल काम के लिए। ये काम के लिए बेसिकली ब्रिटिश सरकार ने ही उन्हें भेजा था और यहाँ पे दार्जिलिंग पहुँच के बाघा जतीन क्या करते हैं कि यहाँ पे अनुशीलन समिति का एक और नया ब्रांच वो एस्टेब्लिश करते हैं और दार्जिलिंग, सिलीगुड़ी आसपास के इलाकों से यहाँ पे लोगों को रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में भर्ती करनी शुरू कर देते हैं। और इसी समय एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना हुई कि जब बाघा जतीन दार्जिलिंग में थे, उसी समय सिलीगुड़ी रेलवे स्टेशन पर एक बार कुछ अंग्रेज़ ऑफिसर कुछ भारतीयों को यहाँ पे मार रहे थे। मतलब भारतीयों को तो वो काफ़ी ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, एक भारतीय उनसे टकरा गया था तो वो सीधा अपने लाठी डंडे निकाल के भारतीयों को पीटना शुरू कर देते हैं वहाँ पे। जब ये जतिंद्रनाथ मुखर्जी देखते हैं कि किस तरह से उनके एक भारतीय साथी को यहाँ पे मारा जाता है तो पहले तो वो वहाँ पे अंग्रेज़ को जाके रोकते हैं और जब वो यहाँ पे मानता नहीं है, तब उन ब्रिटिश ऑफिसर्स और उनके साथियों को जतिंद्रनाथ मुखर्जी अकेले ही मार मार के सीधा सिलीगुड़ी रेलवे स्टेशन में ही लेटा देते हैं। मतलब इतनी बुरी तरह से पीटा था दोस्त। आपको यहाँ सुन के लग रहा होगा कि ये कोई फ़िल्म की कहानी है मतलब रियल लाइफ में किस तरह एक इंसान अकेले इतने सारे मिलिट्री ऑफिसर्स को मार सकता है, वो भी एक भारतीय यहाँ पे अंग्रेज़ ऑफिसर्स को मार सकता है। पर ये बिल्कुल सच्ची घटना थी। इनफैक्ट आगे चल के जब बाघा जतीन को यहाँ पे कोर्ट में ले जाया गया तो यहाँ पे कोर्ट में सारी सुनवाई हुई तो पता चला कि कोई विटनेस तो यहाँ पे आया ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो अंग्रेज़ थे वो।
वो काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा थे, वो काफ़ी डरे हुए थे कि इस तरह से अगर भारतीयों के सामने हम जाके बोलेंगे कि एक इंडियन ने इतने सारे अंग्रेज़ों को पीट दिया तो भारतीयों का और ज़्यादा मॉरल तो यहाँ पे बूस्ट हो जाएगा। यहाँ पे जतिंद्रनाथ मुखर्जी जेल में जाना तो दूर की बात, बल्कि भारतीयों का मॉरल और बूस्ट हो जाएगा और वो दूसरी जगह भी यहाँ पे अंग्रेज़ों को कूटने लग जाएँगे। तो यहाँ पे कोई पहुँचा ही नहीं कोर्ट में और बाघा जतीन यहाँ पे सीधा छूट मतलब यहाँ पे जो पहले अंग्रेज़ों का एक गर्व हुआ करता था, जो व्हाइट मैन प्राइड था, वो यहाँ पे व्हाइट मैन बर्डन बन गया यहाँ इसके बाद दोस्तों बाघा जतीन यहाँ पे एक सीक्रेट सोसाइटी जुगांतर के हेड भी बन जाते हैं और इससे पहले उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे बारिंद्र घोष के साथ मिलकर देवघर में बॉम्ब फैक्ट्रीज भी एस्टेब्लिश की थी। अब इन्हीं सब के साथ दोस्तों जतिन ने भारत में एक नए तरह के रेवोल्यूशनरी एक्ट को जन्म दिया। ये एक्ट था टैक्सी कैब रॉबरी। रेवोल्यूशनरी यहाँ पे टैक्सीज में करके आते थे और जो अंग्रेज़ों के अंदर बड़े बड़े बैंक थे, इन बैंक्स को लूट के चले जाते थे या फिर जो ब्रिटिश बड़े बड़े ऑफिसर्स थे उनको भी आके मार देते थे। तो ये एक नए तरह के रेवोल्यूशनरी आइडिया को यहाँ पे जन्म दिया बाघा जतीन ने। काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट था, पर इसका काफ़ी असर भी दिख रहा था। अंग्रेज़ काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके थे इस चीज़ से। और इसके अलावा दोस्तों बाघा जतीन ने भारत के अलग अलग हिस्सों में मतलब स्पेशली बंगाल में, पर भारत के भी अलग अलग हिस्सों में कई जगहों पर रिवोल्यूशनरीज को प्लांट कर दिया था। मतलब वो यहाँ पे स्लीपर सेल्स की तरह काम कर रहे थे कि भारत के अलग अलग जगह पे यहाँ पे स्लीपर सेल्स की तरह रखे हुए थे, उनको ट्रेनिंग दी गई थी, उनके मन में रिवोल्यूशनरी सोच थी, उनका काम था कि वो आसपास और लोगों को इस तरह से स्लीपर सेल्स की तरह बनाए। और जब समय आएगा तो जतिन एक बार जैसे ही ऑर्डर दे तो वो सब यहाँ पे जाग उठे और अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना शुरू कर दे। मतलब अंग्रेज़ों को पता भी नहीं था कि कहाँ पे कौन रेवोल्यूशनरी निकल जाए, कहीं से भी कोई भी एक रेवोल्यूशनरी बन सकता था। और जतिन का यहाँ पे टारगेट भी यही था कि ये जो रेवोल्यूशनरीज थे इनको वो आगे चल के इस्तेमाल करेंगे, इनके हाथ में जैसे यहाँ पे हथियार आ जाएँगे काफ़ी मात्रा में तो इन रेवोल्यूशनरीज का इस्तेमाल करेंगे पूरी तरह से इंडिया में। जिस तरह से 1857 में एक रिवोल्ट हुआ था उस तरह का एक रिवोल्ट तैयार करेंगे और इंडिया में एक इंडियन नेशनल आर्मी तैयार करेंगे। तो ये इनका मेन टारगेट था। इसके बाद दोस्तों जतिंद्रनाथ मुखर्जी के नेतृत्व में इंडिया में कई सारे असैसिनेशन हुए, जिनमें से दो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। जो सबसे पहला असैसिनेशन था वो हुआ था प्रोसिक्यूटर आशुतोष विश्वास का। ये असैसिनेशन किया गया था 10 फरवरी 1909 को चारूचंद्र बोस के द्वारा। ये प्रोसिक्यूटर थे तो इंडियन, पर वो यहाँ पे अंग्रेज़ों का सपोर्ट करते थे और जो इंडियन फ्रीडम फाइटर्स थे, जो इंडियंस थे, उनके खिलाफ यहाँ पे फाइट करते थे कोर्ट। और इनके अलावा बीरेन दत्तगुप्ता नाम के एक रिवोल्यूशनरी ने यहाँ deputy superintendent of police Shamsul Alam को भी 24 जनवरी 1910 को मार डाला। ये जो शमसुल आलम थे ये भी इंडियन ऑफिसर ही थे, पर यहाँ पे वो इंडियंस पे बहुत ज़्यादा टॉर्चर करते थे, वो रिवोल्यूशनरीज को बहुत टॉर्चर करते थे, थर्ड डिग्री देते थे, मतलब रिवोल्यूशनरीज का यहाँ पे जीना मुश्किल कर दिया था। तो यहाँ बीरेन दत्ता गुप्ता ने उनको मार दिया। इसके बाद दोस्तों बीरेन दत्ता गुप्ता को अरेस्ट कर लिया गया, उन्हें काफ़ी टॉर्चर किया अंग्रेज़ों ने, काफ़ी इंटरोगेट किया गया और उन्हें बताना पड़ा कि कौन कौन उनके साथी और किस तरह से जो अलीपुर केस था, जो अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस था, उसका बदला लेने के लिए उन्होंने यहाँ पे शमसुल आलम और उनके एक और साथी ने यहाँ पे आशुतोष विश्वास को मारा था। तो फाइनली यहाँ पे बीरेन दत्ता गुप्ता को तो फांसी दे दी गई, पर उन्हीं के बयानों के आधार पे यहाँ पे जतिंद्र नाथ मुखर्जी और उनके साथियों को अरेस्ट किया गया। और अंग्रेज़ भी यहाँ पे काफ़ी हद तक शॉक्ड हो चुके थे कि इतने बड़े पोस्ट का कोई आदमी जो अंग्रेज़ गवर्नमेंट में इतने बड़े पोस्ट में है, वो इस तरह का एक खतरनाक रेवोल्यूशनरी हो सकता है।
अब यहाँ दोस्तों जतिंद्रनाथ मुखर्जी पे तो काफी सारे आरोप लगाए गए थे अंग्रेजों द्वारा कि वो यहाँ पे अंग्रेज सिपाही जो थे, मतलब जो भारतीय सिपाही थे अंग्रेजों की आर्मी में, उन्हें वो यहाँ पे भड़काते हैं। इसके अलावा कई सारे असैसिनेशन अटेम्प्ट्स को उन्होंने प्लान किया है, पर क्योंकि उनके खिलाफ कोई बहुत ही ठोस सबूत नहीं मिला, क्योंकि जतिन ने यहाँ पे कोई सबूत छोड़े ही नहीं थे। उनका जो पूरा ग्रुप था ये काफी लूजली सेंट्रलाइज था, मतलब कोई एक सेंट्रल फिगर जैसा उनका कुछ था नहीं, कोई डायरेक्ट सबूत उनके खिलाफ यहाँ पे मिला नहीं, जिस वजह से यहाँ पे जतिन को छोड़ना पड़ा और जतिन यहाँ पे आजाद होकर दोबारा से एक और बड़े पैमाने पे यहाँ पे रिवोल्यूशनरी एक्ट में लग गए। तो इस बार जतिन ने क्या प्लान किया कि यूरोप में ऑलरेडी वर्ल्ड वॉर वन शुरू हो चुका था और यहाँ पे अंग्रेजों के सबसे बड़े दुश्मन थे जर्मन्स। तो उनका प्लान था कि जर्मन्स की मदद से यहाँ पे भारत में हथियार मंगवाए जाएंगे, यानी जर्मन से यहाँ पे आर्म सपोर्ट लिया जाएगा और जो इंडिया में रेवोल्यूशनरीज थे, जो उन्होंने इतने सारे स्लीपर सेल्स को प्लांट किया हुआ था, इन सबको वो एक बार में जगाएंगे, वो उन सबको ट्रेन करेंगे और इन सबके हाथ में हथियार देकर वो इंडिया के अंदर से एक आर्म रेवोल्यूशन को तैयार करेंगे, एक आर्म रेवोल्यूशन का जन्म देंगे और एक इंडियन नेशनल आर्मी जो उनका टारगेट था उसे बना के वो यहाँ पे अंग्रेजों को भारत से खदेड़ देंगे। तो ये इनका एक सिंपल सा प्लान था और ये काफी एक कारगर भी प्लान हो सकता था। उनको यहाँ पे ऑलरेडी पता था कि अंग्रेज उन पे नजर रखे हुए, तो उन्होंने यहाँ पे काफी सीक्रेटली काम किया। उन्होंने अंग्रेजों को दिखाया कि अभी वो फिर से और रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज में नहीं जाने वाले, वो अभी एक सीधा सा जीवन जीना चाहते। तो वो यहाँ पे निकल गए तीर्थ करने। उन्होंने अंग्रेजों को दिखाया कि हम तीर्थ पर जा रहे और वहां पे तीर्थ पे जाके मिले किससे? स्वामी निरालंबा से। ये जो स्वामी निरालंबा थे ये एक समय में खुद एक बहुत ही रिनाउंड रिवोल्यूशनरी हुआ करते थे, मतलब सन्यासी बनने से पहले, और इनका नाम था जतिंद्रनाथ बैनर्जी। तो उन्होंने ऑलरेडी बहुत सारे रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज में पार्ट लिया था और अभी भी उनके काफी सारे सहयोगी थे जो यूपी, पंजाब इस इलाकों में रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को संभालते थे। तो यहाँ पे स्वामी जी तो रिटायर हो चुके थे, पर अभी भी उनके कई साथी रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को लीड करते थे। इनमें से एक बहुत ही फेमस थे द रासबिहारी बोस और उनके एक साथी लाला हरदयाल। ये जो रासबिहारी बोस है दोस्तों, ये वही आदमी है जिन्होंने आगे चल के इंडियन नेशनल आर्मी यानी आजाद हिंद फौज को तैयार किया और इसी आजाद हिंद फौज को उन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को सौंपा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पे आजाद हिंद फौज को तैयार नहीं किया था और इन दोनों में कोई ब्लड रिलेशन भी नहीं था, ऐसा मत समझिए। यहाँ पे रासबिहारी बोस ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल आर्मी बना के उसका कमांडर इन चीफ तैयार किया। तो यहाँ पे जतिंद्रनाथ मुखर्जी रासबिहारी बोस से मिलते हैं, उनके और भी साथियों से मिलते हैं और यहाँ पे एक पूरी तरह से प्लान के माफिक पूरे भारतवर्ष में अलग अलग रिवोल्यूशनरी स्लीपर सेल्स को फैला देते हैं। जैसा मैंने कहा, इन स्लीपर सेल्स का काम था कि ये खुद भी एक काफी अच्छे रिवोल्यूशनरीज थे, पूरी तरह से ट्रेंड थे और इनका काम था कि अपनी जगह जाके चुपचाप रहे और अपने आसपास हो सके तो और लोगों को रिवोल्यूशनरी एक्ट्स में जोड़ते रहे और आगे चल के जैसे इनके हाथ में हथियार आ जाए तो ये एक बार में पूरे भारत में एक आर्म्ड रिवोल्ट की तैयारी करे। और यहाँ पे दोस्तों सन 1915 में जतिन ने जो टारगेट किया था कि उन्हें जर्मन से यहाँ पे हथियार लेने होंगे, तो वो टारगेट यहाँ पे सफल हो जाता है। जतिन को यहाँ पे जर्मन प्रॉमिस करते हैं कि वो हथियार भेजेंगे और वो हथियारों से भरे जहाज यहाँ पे भारत में भेजते भी है। पर अनफॉर्चुनेटली दोस्तों यहाँ पे कुछ यूएस में जो चेक रिवोल्यूशनरीज थे वो यहाँ पे जर्मन और इंडियंस के द्वारा किए गए इस प्लॉट का पर्दाफाश कर देते, जिस कारण यहाँ अंग्रेजों को पता चल जाता है कि यहाँ पे जर्मन जहाज आने वाले हथियार लेके और एक बार अगर हथियार पहुंच गए तो वो कुछ भी यहाँ पे रोक नहीं पाएंगे। तो अंग्रेज यहाँ पे उस जहाज के भारत आने से पहले ही उसे रोक देते हैं और जतिन जी का जो इतना बड़ा प्लान था वो पूरा प्लान यहाँ पे बर्बाद हो जाता है। अब यहाँ जब अंग्रेजों को पता चलता है कि इन सब के पीछे और कोई नहीं बल्कि जतिंद्रनाथ मुखर्जी है, तो वो यहाँ पे जतिन के खिलाफ एक अवार्ड डिक्लेयर कर देते हैं कि जो भी जतिन को पकड़ेगा उससे अवार्ड दिया जाएगा। और इसके अलावा पुलिस की भी कई सारी टीम्स को यहाँ पे जतिन के खिलाफ लगा देते हैं। तो यहाँ पे जतिन जी तो उड़ीसा के जंगल और पहाड़ों से किसी तरह से बच निकलने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पे पुलिस तो उनके पीछे लगी हुई थी, पर जो गाँव वाले थे वहाँ पे वो भी उनके पीछे लगे हुए थे कि इन गाँव वालों को भी यहाँ पे पैसा चाहिए था। गाँव वाले काफी लालची थे, अपने देश को भी धोखा देने को तैयार थे। तो यहाँ पे जतिन जी किसी तरह से इन सबसे बचते हुए बालासोर रेलवे स्टेशन की ओर निकलते हैं, पर फाइनली यहाँ पे बाघा जतिन और उनके सभी साथियों को अंग्रेज यहाँ पे चारों तरफ से घेर लेते हैं। हालांकि जतिन को उनके साथियों ने कहा था कि आप यहाँ से निकल जाइए, हम आपको यहाँ पे कवर फायर देंगे, पर जतिन कहते हैं कि नहीं, मैं तुम लोगों के साथ रह के यहाँ पे फाइट करूंगा। यहाँ पे अंग्रेजों और जतिन के साथियों में काफी टाइम तक यहाँ पे गोलाबारी होती है। वो यहाँ पे मस्केट नाम की एक बंदूक हुआ करती थी, जिसके बट को अगर आप उसके पीछे हैंडल में लगा दे तो एक राइफल की तरह इस्तेमाल कर सकते। तो इस मस्केट बंदूक की मदद से वो यहाँ पे काफी टाइम तक फाइट करते हैं। उनके एक साथी की मौत हो जाती है, दो साथी घायल हो जाते हैं, जतिन खुद भी यहाँ पे घायल हो जाते हैं। इतने घायल होने के बाद यहाँ पे फाइनली जतिन को हार मानना पड़ता है, अंग्रेज उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं और उन्हें यहाँ पे बालासोर हॉस्पिटल ले जाया जाता है। और फाइनली दोस्तों अगले ही दिन यानी सितंबर 10 1915 को जतिंद्रनाथ मुखर्जी की उन्हीं के बुलेट वुंड्स के कारण दोस्तों मृत्यु होती है। इन्हें मृत्यु नहीं कहना चाहिए, उन्हें वीर गति प्राप्त होती है। वो अपने देश मातृका के पास ही हमेशा के लिए चले जाते हैं। और इसी के साथ दोस्तों इंडियन रेवोल्यूशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अध्याय यहाँ पे खत्म होता है। यहाँ तक तो दोस्तों मैंने आपको बाघा जतिन के बारे में सारी जानकारी दे दी है, पर अभी भी अगर आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में सवाल पूछ सकते हैं। और आज के लिए मैं इस वीडियो के यहीं पे एंड करना चाहूंगा। और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। तो ठीक है दोस्तों, टाटा बाय बाय, जय हिंद।